हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to the channel PCMB DIGITAL GURUKUL। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है दोस्तों तो ज़रूर कर लें। आज हम लोग बात करने वाले हैं worksheet number 66 English की, directorate of education JNCT Delhi, 17 तारीख की वर्कशीट है दोस्तों। तो क्या है भाई, the given below is extract from a chapter. Chapter का नाम है house is not a home. ये कहाँ से है? एक चैप्टर है जिसका नाम है house is not a home. ठीक है भाई दोस्तों, it is a narrative by Jane Godsoe which reflects the challenges of being a teenager. इसमें बताया गया कि टीनेजर को क्या क्या प्रॉब्लम होती है and the problems of growing up. ठीक है भाई दोस्तों, तो कहा गया कि author had joined high school. जो हमारे ऑथर हैं स्टोरी में, उन्होंने एक हाई स्कूल ज्वाइन किया after leaving junior high, but he felt quite isolated there. जब हाई स्कूल में गए तो उनको वहाँ पे काफ़ी अकेलापन महसूस हुआ। ही मिस्ड his friends, उसने अपने दोस्तों और टीचर्स को मिस किया। One day when he was at home with his pet cat, एक दिन जब वो अपने घर था अपने पालतू बिल्ली के साथ और माँ के साथ, a deadly fire broke out engulfing the house. उसके घर के चारों तरफ एक बहुत ही भयानक आग लग गई। They quickly ran outside but his mother went inside again to save pictures and letters of his late father. वो दोनों बाहर निकल गए, लेकिन फिर उसकी माँ घर के अंदर दोबारा घुसी ताकि उसके पिता जो अब नहीं रहे थे उनकी पत्रों को और उनकी तस्वीरों को बचा सके। The fire fighters had arrived. जब तक फायर फाइटर भी क्या थे, आ चुके थे by then, and brought her safety out of house. और उसको, उसकी माँ को भी सेफली फायर फाइटर्स घर से बाहर ले आए। ठीक है भाई दोस्तों, आई रेन ओवर, मैं भागा, जो ऑथर है वो भागा और अपनी माँ को गले उसने लगा लिया। All those times I ever argued with her and hated her, मैं जितनी बार भी उनके साथ बहस की थी, उनको नफरत की बात की थी उनसे, मेरे दिमाग से वह सब बातें निकल गई, डिसअपियर होगी, जैसे मुझे ये लगा कि मैं उनको खो ना दूँ। Soon the author realised that he could not find his cat too. थोड़ी देर में ऑथर को रियलाइज हुआ उसकी बिल्ली भी उसे नहीं दिख रही है आसपास। They to spend the night, वो उन्होंने अपने घर अपने ग्रैंड पेरेंट्स यानी दादा दादी के यहाँ बिताई। नेक्स्ट डे उनको कुछ कपड़े खरीदने थे, शू खरीदने थे, तो मनी लेनी थी ताकि वो नए प्लेस पर जा सके, क्योंकि पुराना घर जल चुका था। ठीक है भाई दोस्तों, All the security I had known from my old school, my friend, my house and my cat had all been ripped away. सब कुछ जो मैं सोचता था, जो घर था मेरा, जो मेरी सिक्योरिटी थी, वो अब ख़त्म हो चुकी थी। Surprisingly, when everyone at new school came to know of this plight, they helped me in many ways. जब नए स्कूल में सब लोगों को इस घटना के बारे में पता चला तो मैं बड़ा सरप्राइज हुआ कि सब लोगों ने मेरी बहुत तरीक़ों से मदद की, मुझे किताबें वगैरह दी। उससे मुझे बहुत टच फील हुआ, मैं बहुत इमोशनल हुआ। सबसे मैंने बात की और जेन्युइनली सब लोगों ने उस ऑथर को अपनी कंसर्न शेयर की। In that instant I finally breathed a sigh of relief. तब ऑथर को फाइनली एक शाई ऑफ रिलीफ महसूस हुआ।
Thought for the first time, author को लगा कि शायद अब चीज़ें पहले जैसे ठीक हो जाएं। और पहली बार अब वो आइसोलेशन से निकलकर उसने अपने दोस्त बनाए। A month later everyone around him, the neighbours and new friends came together and help them rebuild their house. एक महीने के बाद आसपास के सभी लोगों ने इकट्ठा होकर, पड़ोसियों ने इकट्ठा होकर उसकी मदद की अपना घर दोबारा बनाने के लिए। एक वुमेन उसके पास आई with this cat, telling that apparently freaked out by fire it reach their home. और उस एक औरत ने बताया कि यह बिल्ली कूदकर फायर में से उसके घर पहुंच गई थी, अब इसे वापस ले लीजिए। As I sat there with my friends and my cat curled up in my lap, जैसे ही मैं अपने साथ दोस्तों के साथ बैठा और मेरी बिल्ली मेरी गोदी में आ गई, सभी feelings of loss and tragedy seem to diminish. सभी फीलिंग्स जो मेरी चीज़ें सामान खोने की जो ट्रेजेडी थी वो मेरे दिमाग से वो इमोशन सब गायब हो गए। I felt gratitude for my life. मुझे पहली बार लगा कि मेरी ज़िंदगी बहुत काम की है। My new friends, the kindness of a stranger and the loud purr of beloved cat, my cat was back and so was I. और मैं और मेरी कैट अब दोनों ही अपने पहले वाले जीवन में वापस आना चाहते थे। तो ये हो गया भाई दोस्तों एक्सट्रैक्ट। इस एक्सट्रैक्ट से हमने क्या सीखा कि आग लगी थी, बिल्ली गायब हो गई थी, घर गायब हो गया था, लेकिन आसपास वाले लोगों ने मिलकर सब दोबारा बनवा दिया। अब अगर हम इसमें बात करते हैं तो पहले स्टेटमेंट है which of the statement is not true as per the extract. कि एक्सट्रैक्ट के हिसाब से अगर मैं बात करूंगा तो कौन कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं वो ट्रू नहीं है। और दूसरी बात यहाँ पर मेरे सामने आएगी कि which of the following words does not correspond to the word plight. Plight का क्या मतलब है, देखिए प्लाइट हमने यहाँ पर पढ़ा था, surprisingly everyone came to know of this plight या इस accident, they help me many way. तो इन दोनों सवालों के जवाब देख लेते हैं दोस्तों। तो क्या जवाब है भाई, पहला सवाल देखते हैं दोस्तों कि which of the following statement is not true as per the extract. तो क्या ट्रू नहीं है? The author was enjoying his high school days, गलत बात, वो तो आइसोलेटेड फील कर रहा था, यानी नॉट ट्रू, ये not true. The author and his mother had to spend the night in grandparent, सही बात। और the they had lost their house, सही बात। The author house was getting renovated, जी नहीं रिनोवेट नहीं हुआ था, आग लगी थी, तो ये भी गलत बात है। तो फर्स्ट और फोर्थ बात गलत है, तो आंसर हो गया C. With the following word does not correspond to the word plight. Plight मतलब जो घटना हुई थी, दुर्घटना, उसके कारण सब लोगों ने उसकी मदद की थी, तो उसका मतलब ट्रबल हो सकता है, डिस्कम्फर्ट या वरी, बट उसका मतलब जॉय तो नहीं हो सकता। तो ये इसका आंसर हो गया दोस्तों। तीसरा सवाल है why did the author feel isolated in the high school. ये जितने भी सवाल है मैं इनके वन बाय वन आपका जवाब बता देता हूँ दोस्तों। तो भाई तीसरा सवाल था why did author feel isolated in high school, क्योंकि ऑथर जो है आइसोलेट फील कर रहा था because he missed his old friends and teachers. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, what happened to their house and why did this his mother go back inside. उसकी माँ, ये तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों सीक्वेंस में, ये चौथा क्वेश्चन है। उसकी माँ वापस क्यों आई, अंदर गई क्यों वापस? एक डेडली फायर जो उसके घर के आसपास ब्रोक हो गई थी, उसकी मदर अंदर गई to save pictures and letters of author's late father. ठीक बात है, ये चौथा सवाल हो गया भाई दोस्तों।
उसके बाद हम लोग बात करते हैं अगले सवाल की। पांचवा सवाल, I ran and hug her, can you explain what did the author realise in that moment. तो हमें जानते हैं, हमने पढ़ा एक्सट्रैक्ट, उसको खोने का डर लग रहा था अपनी माँ को। When fire fighters thought brought her mother safely from burning house, the author ran over and hugged her because he realized his fear of losing his mother. Simple सी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, ऊपर 5 है दोस्तों, है ना। क्या है? If there were no fire accident then what could have been the end of the story. अगर फायर एक्सीडेंट नहीं होता तो क्या हो सकता था कि शायद ऑथर के दोबारा कोई दोस्त ना बनते। If there were no fire accident the author may not come to know about the importance and nature of person he has in his life. ठीक बात है। अगले सवाल पे आते हैं दोस्तों, सातवां सवाल। Imagine there is a student who has recently joined your class, how would you help him in getting arrested with a new change? आपकी क्लास में मान लीजिए कोई नया बच्चा आया है तो आप उसकी किस प्रकार मदद करेंगे कि वो नए माहौल में क्या हो जाए, उसको ढलने में आसानी हो जाए। तो भाई मैं उसको कुछ सामान दूंगा, कुछ किताबें दूंगा, ताकि उस बच्चे को कोई भी किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो पाए। मैं करना तो मुझे यही चाहिए, और शायद हम में से ज़्यादातर लोग करेंगे भी यही, है ना भाई दोस्तों। हम सबके साथ ऐसा हुआ होगा कि कोई ना कोई हमारे स्कूल में कभी ना कभी ज़रूर आ गया होगा। तो यहाँ पर हमारा सातवां सवाल जो होगा उसका आंसर हम देंगे। <clears throat> If a new student join our school class, we will help him or her with new changes by behaving friendly, helping him or her study. We will play with him her and share our belongings with him or her whenever she needs. सही बात है। Now let's talk about the last question दोस्तों। Do you agree with the author when he said my cat was back and so was I? Share your opinion. Yes, we agree with the words of author. My cat was back and so was I signifies the changes that are on his arose in his thought. उसके विचारों में क्या बदलाव आया इस बात से हमें पता चलता है। And behavior, he was feeling isolated after he changed his school. But when fire broke out inside his house, the behavior of others make realize importance of his classmates and his mother. इस फायर ब्रेकआउट इंसिडेंट से उसको अपने दोस्तों और अपनी माँ की कीमत पता चली। And despite his feeling of isolation now vanished and now he has made new friends. तो भाई ये भी हमारी स्टोरी जो है ये थी, ये हमने पूरी कर लिया दोस्तों। आगे की वर्कशीट्स करने के लिए भी हमारे साथ जुड़े रहें। कोई वर्कशीट या किसी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई डाउट है, आप कोई क्लास लेना चाहते हैं, हम लोग आपको हर तरीके से मदद करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद भाई दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना न।